तो हेलो और वेल्कम है अव्रिवन वेल्कम टू जी एरेस टेक्निकल तो कैसे हो आप सब आज के इस वीडियो में आप लोगों को पटना मोमें स्कॉलेज से रेलेटेड अपडेट बताने वाली हूँ तो आज के इस वीडियो को बिल्कुल लास तक देखेगा वीडियो अच् सेमेस्टर वन का डेट शीट अपडेट ठीक है एंड सेमेस्टर वन एक्जामिनेशन नोटिस 2021 तो जितने भी बीए बीए सी बीकॉम वोकेशनल M.C.A. P.G. P.G. डिपलोमा के स्टुडेंट है उनके लिए अपडेट है सेशन है 2022 तो 2023 तो आप लोगों को जो है एक्जामिनेशन फी जो पे करना है वो है आपका 1,350 रुपीज 1,350 रुपीज उनहीं को पे करना है जो की B.A., B.A.C., B.C.A., B.B.A., B.C.A., M.B.O., A.M.M., C.M.S., B.M.C., P.G.D. F.D., P.G.D.A., M.M., P.G.D. D.C.A., P.G.D. J.M.C. में अपना एड्मिशन लिए हो टेके 1500 केवल P.G.A. के स्टुडेंट्स को पे करना है और 2000 रुपीज केवल M.C.A. के स्टुडेंट्स को पे करना है अपने एग्जामिनेशन फी के रूप में अब बात कर लेते हैं हम यहाँ पर पॉइंट नमबर 2 के बारे में तो पॉइंट नमबर 2 है एग्जामिनेशन फॉर्म फर B.A., B.A.C., B.A., B.C.A., M.B.O., A.M.M., C.M.S., B.M.C., M.C.A., P.G., P.G. डिपलूमा सिमेस्टर 1 एं सिमेस्टर 2022 तो 2023 विल भी अवेलेबल ऑन वेबसाइट ओफ पत्ना वमिन्स कॉलेज आट www.pattnavomenscollege.in.in या फिर www.pwcadmission.in.index.html अब आप लोगों को जो पैसा पे करना है, जितना मैंने आप लोगों को बताया है, तीन तारिक से ले करके जो है, 12 तारिक तक आपको बिना अब यहाँ पे लिखा गया है कि जबी भी आप payment कर रहे होगे दोस्तों तो आप लोगों को जो है अपना एक print निकाल देना है एक proof कि हाँ भाई हमने यहाँ पे form को fill up करा है अपना पैसा जो है हमने examination fee पे कर दिया है ठीक है अब admission के साथ लोगों का है पे लिखा गया है कि admit card आप लोगों को ले करके submit करना है college office में 17 तारीक तक ठीक है after the payment of examination fee for end semester 1 examination 2022 kindly download the admit card बहुत ही important है ठीक है important instruction sheet and payment receipt यह तीन चीज़ आप लोग जरूर से download करिएगा और इसका print निकलवाईएगा क्या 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 print कराना है admit card important instruction sheet और payment receipt ठीक है clear है अब आता है next point तो if any problem arises during the form filling contact the examination cell immediately अगर आपको form भरते समय कुछ भी दिक्कत आती है तो आपको examination office में जा करके बताना है information देना होगा ताकि वो आपको help कर सके otherwise जब date fill हो जाएगा